इस वीडियो को वायरल करने के लिए thumbnail काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहता है कि अगर आपका thumbnail होगा तभी कोई भी बंदा आपकी वीडियो पर क्लिक करेगा। जब आपकी वीडियो पर क्लिक करेगा तभी तो आपकी वीडियो को देखेगा अंत तक। तो भाई आपको thumbnail तो अट्रैक्टिव बनाना ही पड़ेगा और एक अच्छा और प्रोफेशनल thumbnail कैसे बनाना है तो वीडियो को अंत तक देखते रहना। जो भाई लोग चैनल पर नए हो अगर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिया करें, आप लोग सपोर्ट करोगे तभी ये चैनल आगे बढ़ पाएगा। तो भाई चैनल को जरूर सपोर्ट कर लिया करो और आपको वीडियो को लास्ट तक देखना है, क्योंकि इस वीडियो में आज हम बताएंगे कि आप एक प्रोफेशनल और अट्रैक्टिव thumbnail कैसे बनाओगे। और आपको पता ही होगा जो thumbnail है वो काफ़ी ज़्यादा आपकी वीडियो को वायरल करने के लिए मायने रखता है। अगर आपका thumbnail अच्छा होगा तभी तो आपकी वीडियो पर कोई भी बंदा क्लिक करेगा। और जब आपकी वीडियो अगर आपने अच्छी बनाई भी हो बट आपका जब thumbnail ही नहीं अच्छा होगा तो कोई भी बंदा आपकी वीडियो पर क्लिक ही नहीं करेगा। जब आपकी वीडियो पर क्लिक ही नहीं करेगा तो भाई आपकी वीडियो को देखेगा कौन। तो इसीलिए भाई आपको एक अट्रैक्टिव thumbnail तो बनाना है पड़ेगा ही। तो वीडियो को लास्ट तक देखते रहना और जो भाई लोग चैनल पर नए हो अगर जरूर सपोर्ट कर लिया करो भाई, आप लोग सपोर्ट करोगे तभी ये चैनल आगे बढ़ पाएगा। तो चैनल को जरूर सपोर्ट कर लिया करो भाई।
सो गाइज pixellab app को ओपन करने के बाद सिंपली से आपको इसकी साइज़ को चूज करना पड़ेगा। तो थ्री डॉट के लाइन पे क्लिक करने के बाद सिंपली से इमेज साइज़ के ऑप्शन पे आपको चले जाना है और जाने के बाद कस्टम के ऑप्शन पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ से यूट्यूब thumbnail के ऑप्शन को चूज कर लेना है। क्योंकि भाई जिस अगर आप यूट्यूब का बैनर बनाना चाहते हो तो भाई बैनर वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हो। अगर आप भाई यूट्यूब thumbnail बनाना चाहते हो तो यूट्यूब thumbnail वाला ऑप्शन को चूज़ करोगे। उसके बाद आपको ओके के बटन पर क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद अब आपको क्या करना है, वीडियो को स्किप मत करना, अंत तक वीडियो को देखना, आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा कि एक अच्छा और प्रोफेशनल जो thumbnail है वो आप कैसे बना सकते हो। तो सिंपली से भाई ये है पर जो ऑप्शन है वो आपको सही से देखना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप ऑप्शन को सही से सीख गए तो आप आगे चल के सही से thumbnail बना पाओगे। तो सिंपली से यहाँ पर आपको कलर को चूज करना पड़ेगा। तो सिंपली से कलर को चूज करने के लिए आपको कलर वाले ऑप्शन पे जाना है। अगर आप ग्रेडियंट वाला कलर लेना चाहते हो तो वो ले सकते हो। तो सिंपली से हम कलर ले लेते हैं ग्रेडियंट वाला। तो ये कलर भी सही लग रहा है, बट ये कलर थोड़ा सही नहीं लग रहा है, तो हम ये वाला कलर जो है ले, ले सकते हैं। बट और कलर हम देख सकते हैं कि और कौन से अच्छे लग रहे हैं। तो ये भी कलर सही लग रहा था, बट ये, ये वाला कलर हम ले रहे हैं और ये कलर हम रुको ज़रा, ये वाला कलर भाई सही कुछ लग रहा है तो ये वाला कलर हम यहाँ से सेलेक्ट कर लिए हैं और इसके टेक्स्ट को हम कर लेते हैं डिलीट। और डिलीट करने के बाद अब आपको क्या करना है, इस ऑप्शन पे जाना है और जाने के बाद अब आपको इंपोर्ट के ऑप्शन पे चले जाना है। इंपोर्ट के ऑप्शन पे जाने के बाद भाई सिंपली से आपको जाना है पिक्चर्स के ऑप्शन पे, जहाँ पे आपने अपने जो मटेरियल है वो जिस thumbnail बनाने के लिए वो रखा हुआ है वहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो सिंपली से हम अपने मटेरियल को यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं, तो इसको हम यहाँ से ले लेते हैं। तो सिंपली से इसको अब हम यहाँ से क्रॉप करना होता है, थोड़ा बहुत क्रॉप कर लेते हैं और क्रॉप करने के बाद इसको ऐसे रख लेते हैं। अब इसके साइज़ को अगर आप ऐसे करना चाहते हो तो भाई ऐसे भी हो सकता है, और इसकी जो साइज़ है इसको थोड़ा कम कर लेते हैं तो और इसके साइज़ को थोड़ा बड़ा कर देते हैं। तो सिंपली से ये जो इसका साइज़ है कुछ इस प्रकार दिखने लगता है और इसको थोड़ा बड़ा भी कर सकते हो आप, या फिर आप चाहते हो कि आप इधर ही रखिए, चलो सही रहेगा। बट अगर आप चाहते हो कि इस पर मतलब इसको एडिट करना है या फिर क्रॉप करना, तो आपको फिर से इस पर क्लिक करना होगा। और क्लिक करने के बाद भाई इसको अगर ऐसे वगैरह करना है, मतलब इसकी जो साइज़ को आप किधर कर सकते हो तो वैसे कर सकते हो। तो सिंपली से फिर आपको ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और इसके साइज़ को ऐसे करके बड़ा कर लेना है। तो इसके साइज़ को हम बड़ा कर लिए हैं और इसको फिर, फिर आपको करना क्या है, इस पर ऑप्शन पे जाना है और इसको लॉक कर देना है। भाई लॉक करना बहुत ज़रूरी होता है, तो भाई आप सिंपली से लॉक ज़रूर करिएगा। अगर आप लॉक नहीं करते हो तो भाई आपका जो गड़बड़ मतलब जो आपने thumbnail बनाना चाहते हो वो काफ़ी ज़्यादा गड़बड़ हो जाता है। तो सिंपली से लॉक करने के बाद अब आपको फिर से भाई जाना है गैलरी में, तो इस मतलब पेंसिल के आइकन पे क्लिक करना है। सॉरी यहाँ से नहीं होगा, तो आपको सिंपली से फिर से आपको क्या करना है, इंपोर्ट के ऑप्शन पे जाना है और जाने के बाद आपको फिर से देखना है कि मतलब अपने गैलरी में जाना है। और गैलरी में जाने के बाद सिंपली से नीचे आना है और नीचे आने के बाद भाई जो मतलब आप दूसरा लेना चाहते हो, जो भी आप मटेरियल जैसे बनाना चाहते हो वो आप सेलेक्ट कर सकते हो। तो सिंपली से भाई ये वाला जो मटेरियल था ये वाला हम ले रहे हैं, आप भी यहाँ से ले सकते हैं। तो ये हम ले चुके हैं और लेने के बाद इसको यहाँ से सेलेक्ट करके लगा देते हैं। यहाँ से इसको कर देंगे नीचे, तो भाई ये कुछ नीचे आ जाता है हमारा इस प्रकार से। और आने के बाद इसको फिर से बैक आ जाना है और आने के बाद इसको लॉक कर देना है। अगर भाई एक और मेरे पास मतलब जो बैकग्राउंड है एक और हमारे पास है, तो आपको क्या करना है कि फिर से आपको कहाँ जाना है, इंपोर्ट के ऑप्शन पे चले जाना है। और इंपोर्ट के ऑप्शन पे जाने के बाद सिंपली से आपको फिर से एक देखना है कि सबसे बढ़िया कौन सा मतलब बैकग्राउंड है वो ले लेना है। तो ये बैकग्राउंड कुछ हमको सही लग रहा है तो इस पर क्लिक कर देते हैं। और क्लिक करने के बाद भाई इसको हम कर देते हैं, इस पर क्लिक करने के बाद इसको क्लिक कर देते हैं और ये कुछ इस प्रकार दिखने लगता है।
सो गाइज़ यहाँ पर इसकी जो मतलब लेयर थी इसको थोड़ा बड़ा कर देते हैं और करने के बाद इस प्रकार लगा देते हैं। तो ये यहाँ पर भी कुछ अच्छा लग रहा है। तो भाई मैं इसको पीछे लगा देता हूँ और लगाने के बाद अब भाई आपको क्या करना है कि फ़ोटो को देखना है कि आपका फ़ोटो कहाँ पे लगा हुआ है। तो सिंपली से यहाँ से इस प्रकार इसको मतलब सेलेक्ट कर देते हैं और सेलेक्ट करने के बाद फिर से आपको देखना है कि कहाँ पे आ रहा है। तो फिर से आपको इंपोर्ट के ऑप्शन पे जाना है। इंपोर्ट के ऑप्शन पे जाने के बाद फिर पिक्चर्स के ऑप्शन पे जाना है और अपनी फ़ोटो को ले लेना है जहाँ पे आप अपनी फ़ोटो डाले हुए हो। तो इसकी जो फ़ोटो हमने अपनी जहाँ पे डाली थी उस फ़ोटो को हमने यहाँ से ले लिया है और लेने के बाद इसकी जो हमारी फ़ोटो थी यहाँ पर हम उस फ़ोटो को लगाए मतलब लगा रहे हैं। आप भी इस प्रकार लगा सकते हो। तो सिंपली से हमने अपनी फ़ोटो को यहाँ पे लगा लिया है और लगाने के बाद भाई अब आपको क्या करना है कि टेक्स्ट को यहाँ से लेना है। तो टेक्स्ट के लेने के लिए पहले तो आप इसकी जो मतलब फ़ोटो को मतलब लॉक करना होगा। लॉक करने के बाद अब सिंपली से क्या करना होगा कि इस पर थोड़ा क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद इस प्लस के आइकन पर क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद टेक्स्ट के ऑप्शन पे चले जाना होगा और जे वाला जो मतलब थोड़ा था ऊपर करना है तो ऊपर करने के लिए सिंपली से आपको करना क्या होगा, इसकी लॉक को पहले हटाना होगा। फिर इस पर क्लिक, सॉरी पीछे वाला ये वही है, पीछे वाले को हमने छेड़ दिया तो इसको नहीं चढ़ना है, तो इसको लॉक ही रखना है। सिंपली से इस पर क्लिक करना है और इसको थोड़ा इस प्रकार कर लेना है और इसकी साइज़ को अंदर कर देना है, यानी कि थोड़ा बड़ा कर लेना है। बड़ा करने के बाद सिंपली से इसका फ्रंट कुछ इस प्रकार दिखेगा और टेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। फिर से आपके पेंसिल के आइकन पर क्लिक करना है और इस पेंसिल के आइकन पर जो टेक्स्ट था इसको हटा देना है, रिमूव कर देना है। और भाई इसको जो मतलब हमने ये लिखा हुआ है मनोज दे जैसा thumbnail kaise banaye, तो आप भी जो मतलब आप हम इसको कॉपी कर लिए थे, आप जहाँ मतलब लिख सकते हैं हम भाई सिंपली से। फिर आपको क्या करना है, आपको इसकी जो फ्रंट है उसको चेंज करना पड़ेगा। फ्रंट को चेंज करने के लिए फ़ॉन्ट के ऑप्शन पे जाना है। जाने के बाद माई फ़ॉन्ट के ऑप्शन पे जाने के बाद इस फ़ॉन्ट को हमने ले लिया है और लेने के बाद बोल्ड कर दिया है। और अब क्या करना है, इसके कलर को चेंज करना है, क्योंकि भाई वाइट है और वाइट वो है तो हमको दिख नहीं रहा था सही से। तो भाई कैसा आप जैसा अच्छा लग रहा है भाई वैसा आप ले सकते हो। तो देख सकते हो यहाँ से कौन सा कलर यहाँ पर मैच कर रहा है, तो वो कलर आप लेकर यहाँ से आसानी से बना सकते हो। तो सिंपली से जो कलर है वो कुछ ग्रीन मतलब ब्लू कलर का अच्छा लग रहा है और इसके साइज़ को आप बड़ा कर सकते हो सिंपली से। साइज़ को बड़ा करने के बाद इस जो ये नीचे था इसको नीचे भी आ सकता है, तो कुछ इस प्रकार दिखेगा। बट ये कुछ ज़्यादा अच्छा नहीं लग रहा है, तो भाई आपको यहाँ से इसको कर लेना है कॉपी। यहाँ से कॉपी करने के बाद इसको यहाँ तक कॉपी कर लेना है और कॉपी करने के बाद भाई अब आपको क्या करना है कि इसको हटा देना है। हटाने के लिए यहाँ से क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद इसको हटा देना है। फिर आपको डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और मनोज दे जैसा thumbnail यहाँ पर आ चुका है और इसकी साइज़ को थोड़ा कम कर लेते हैं। तो इतना साइज़ इसका बेटर लग रहा है, तो यहाँ पर साइज़ इतनी सही है।
अब फिर से आपको क्या करना है कि सॉरी ये कॉपी हो चुका है तो इसको डिलीट कर देते हैं। फिर से आपको टेक्स्ट लेना है। टेक्स्ट लेने के लिए फिर से आपको इस पर क्लिक करना है और पेंसिल के आइकन पर क्लिक करना है। फिर इसके टेक्स्ट को रिमूव कर देना है। रिमूव करने के बाद सिंपली से जो टेक्स्ट आपने कॉपी किया था वो यहाँ पे पेस्ट कर देना है और डन कर देना है। ओके के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सिंपली से फिर आपको नीचे आ जाना है और नीचे आने के बाद फंड के ऑप्शन पे जाना है। फंड के ऑप्शन पे जाने के बाद माई फंड के ऑप्शन पे चले जाना है और खान बोल्ड पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सिंपली से अब क्या करना है कि इसके कलर को चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि ये कलर भाई हमको दिख नहीं रहा है, क्योंकि वो भी वाइट है और वाइट मेरा कलर भी है, इसीलिए दिख नहीं रहा है। तो इसका कलर हम जो अगर पीला ले लेते हैं तो सही नहीं लग रहा है, बट अगर ग्रीन ले लेते हैं तो कुछ तक सही लगता है, बट इसका कलर हम कोई और अलग तरीके का ले लेते हैं तो ये कलर भी सही लग रहा है, तो इसको हम रहने देते हैं और इसके साइज़ को थोड़ा बड़ा कर देते हैं। साइज़ को बड़ा करने के लिए इस पर क्लिक करते हैं और साइज़ हमारा बड़ा हो चुका है। अब भाई आपको क्या करना है कि आपको फिर से इंपोर्ट के ऑप्शन पे जाना है, इंपोर्ट के ऑप्शन पे चले जाना है और जाने के बाद सिंपली से नीचे आना है। जहाँ पे आपने मतलब thumbnail को डाउनलोड किया हुआ है वहाँ से आप देख सकते हो। तो सिंपली से ढूंढना भाई पड़ेगा, यहाँ से आप भी ढूंढ सकते हो जहाँ पर आपने बनाया हुआ है thumbnail, यानी कि आपने उस वीडियो को रखा है जहाँ से आपने thumbnail को देखा है, तो वहाँ से भाई आप भी thumbnail को ले सकते हो। तो सिंपली से thumbnail को हम देख सकते हैं कि कहाँ पे thumbnail हमारा है, वहाँ से हम सेलेक्ट कर लेते हैं। आप भी अपना जहाँ पे आपने लिया होगा, तो भाई ये thumbnail हम मनोज दी का लिए हुए हैं, आ, आप भी जहाँ पर रखे हुए हो उसको ले सकते हो। तो सिंपली से इनके thumbnail पे क्लिक करना होगा और क्लिक करने के बाद इनके thumbnail को छोटा कर देना होगा। छोटा करने के बाद कुछ इसको टेढ़ा कर देना होगा क्योंकि इससे अट्रैक्टिव हमको लगता है thumbnail देखने में। तो सिंपली से इनका thumbnail कुछ इस प्रकार हम बना दिए हैं और इनको थोड़ा और छोटा कर देते हैं। छोटा करने के बाद लगा देते हैं और लगाने के बाद भाई फिर से आपको चले जाना है इंपोर्ट के ऑप्शन पर। जाने के बाद सिंपली से फिर से दूसरी जो उनका thumbnail था उसको भी हमने ले लिया है और लेने के बाद इनकी जो thumbnail थी उसको छोटा कर देते हैं और छोटा करने के बाद इसको मतलब इस प्रकार कर लेते हैं और यहाँ से सही कर लेते हैं। तो भाई इनकी जो thumbnail थी वो हमने लगा दिया है और लगाने के बाद भाई अब यहाँ पे कुछ मतलब एडिटिंग करना है, जैसे कि जस्ट लाइक एज कि जगह मतलब जगह जगह पे वो यूट्यूब के जो लोगोस होते हैं वो लगा सकते हो, तो इससे कुछ अट्रैक्टिव लगने लगता है। तो भाई हम लगा के देख सकते हैं। तो इंपोर्ट के ऑप्शन पे जाना है फिर से आपको, जहाँ पे आपने मटेरियल को रखा है वहाँ से आप ले सकते हो। तो डाउनलोड के ऑप्शन पे जाते हैं और जाने के बाद सिंपली से नीचे आते हैं और नीचे आने के बाद हाँ जो लोगो इसका था वो कहाँ पे है वो हमको ढूंढना पड़ेगा। तो लोगो इसका कुछ इस प्रकार था, तो लोगो को हम क्रॉप कर लेते हैं। क्रॉप करने के बाद इसको सही के स्थान पे कर क्लिक कर देते हैं और इसके साइज़ को भाई हम थोड़ा कम कर लेते हैं। साइज़ को कम करने के लिए इसको एकदम से साइज़ को कम कर लिए हैं और कम करने के बाद भाई कुछ ये thumbnail इस प्रकार दिखने लगता है। और अगर आप मतलब एक और भी ले सकते हो अट्रैक्टिव दिखने के लिए, मतलब अपने हिसाब से जो आपको अच्छा लगता है और अट्रैक्टिव देखने में लगता है उस प्रकार से आप मतलब यहाँ पर ले सकते हो। तो सिंपली से हमने इस तीर को ले लिया है और इसके मतलब साइज़ को इस प्रकार कर दिया है। तो ये भी कुछ सही लग रहा था तो इसीलिए मैंने इसको ले लिया। तो भाई ये भी कुछ thumbnail सही लग रहा था इसीलिए हमने ले लिया। और आपको एक लोगो और ले लेना है ताकि कुछ अच्छा और दिखने लगे। तो सिंपली से फिर आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद इंपोर्ट के ऑप्शन पे चले जाना है। तो पहले तो इसको सेव कर लीजिए। अगर इनको आप सेव मतलब लॉक नहीं करते तो भाई दिक्कत आने वाली है, इनको ज़रूर लॉक कर लिया करो। तो लॉक करने के बाद इसको थोड़ा बैक करना है और करने के बाद सिंपली से फिर से आप इंपोर्ट के ऑप्शन पे जाइए। इंपोर्ट के ऑप्शन पे जाने के बाद सिंपली से आपको नीचे आना है और नीचे आने के बाद आपको फिर से देखना है कि कौन सा हमको अच्छा लग रहा है। तो फिर से एक हम ले लेते हैं, ये जो इसका यूट्यूब का जो बैनर था फिर से हम ले लेते हैं और यहाँ पे लगा देते हैं। तो कुछ ये अच्छा लग रहा था देखने में, इसीलिए हमने इसको ले लिया और ये एक जो thumbnail था वो बन के तैयार हो चुका है। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी हो। तो बट आपको अगर सेव thumbnail को सेव कैसे करना है तो इस पर जाना है और सेव आप प्रोजेक्ट पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद सॉरी आपको इस पे जाना है और सेवा इमेज पे आपको जाना है और जाने के बाद यहाँ पर वेरी हाई के ऑप्शन पे जाना है। अगर आप वेरी हाई चूज करते हो तो भाई आपका मतलब अच्छा thumbnail हो जाएगा, क्वालिटी उसकी बेटर आती है। तो आपको क्लिक करना है वेरी हाई पे और सेवा गैलरी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। आपकी गैलरी में ये इमेज जो डाउनलोड वाली थी वो मतलब डाउनलोड होकर आपके जो गैलरी में सेव हो गई है और सेव होने के बाद आप अपनी वीडियोस में ये लगा सकते हो। उम्मीद करता हूँ को आपकी जो आपको वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो भाई मतलब सब्सक्राइब ज़रूर करना भाई, आप लोग सपोर्ट करोगे तभी ये चैनल आगे बढ़ पाएगा। तो प्लीज़ आप लोग सपोर्ट करिए तभी ये चैनल आगे बढ़ पाएगा। तो सपोर्ट भाई मेरे चैनल को करते रहिए, अगर करोगे तभी ये चैनल आगे बढ़ पाएगा। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को भाई सब्सक्राइब ज़रूर कर लिया करो और आपको ऐसे ही वीडियोस आपको देखने को मिलती रहेंगी आगे, मतलब जैसे ही वीडियो बनाएंगे तो आपका मतलब देखने को मिलेंगी भाई।